हाँ तो देखो जल्दी जल्दी हम लोग रिवाइज कर लेते हैं, बहुत दिन हो गए वैसे भी। English English में तीन पिलर्स होते हैं, ठीक है? उसकी तीन पिलर्स होते हैं जिससे वो सपोर्ट सिस्टम है इसका English के, जिससे वो खड़ा रहता है। पहला पार्ट है ग्रामर, दूसरा है वोकैब और तीसरा है रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, ठीक है? थोड़ा ग्रामर का हल्का सा बात करें या चलो पार्ट ऑफ स्पीच पढ़ते हैं, ठीक है? पार्ट ऑफ स्पीच कितने टाइप्स का होता है? एट टाइप्स। पहला आता है नाउन। नाउन पहला होता है concrete noun and abstract noun. Concrete noun क्या होता है? Anything that has its physical form that can be tangible. For example book, किसी का नाम हो गया, वस्तु हो गया, ठीक है, वस्तु, प्लेस या किसी का नाम, ठीक है, जगह का नाम, वो हो गया कॉन्क्रीट। एब्स्ट्रैक्ट नाउन क्या होता है? जैसे कोई ब्रेव है, कोई हैप्पी है, कोई मतलब नाउन फॉर्म ऑफ एडजेक्टिव बोलते हैं उसको। क्या बोलते हैं एब्स्ट्रैक्ट नाउन को? Noun form of adjective. For example bravery हो गया, ऑनेस्टी हो गया, हैप्पीनेस हो गया, ठीक है। दूसरा आता है प्रोनाउन। प्रोनाउन क्या होता है? Repetition, right. Word which use in a place of a noun, a word which is used to avoid the repetition of the noun. जिसे हम लोग कई बार नॉर्मल लाइन बोलते हैं दैट दैट गुड़िया दीदी is cute and गुड़िया दीदी is cooking and गुड़िया दीदी, तो देखो बार बार गुड़िया दीदी गुड़िया दीदी आ रहा है, बार बार एंड एंड आ रहा है ना, तो बार बार जो गुड़िया दीदी आ रहा है किसी भी लाइन में, इससे बढ़िया तुम एक बार बोलो गुड़िया दीदी, लाइक फॉर एग्जाम्पल गुड़िया दीदी is cooking food and she is and she is pro in it, मतलब गुड़िया दीदी खाना बना रही है और वो खाना बनाने में एक्सपर्ट है, प्रो मतलब एक्सपर्ट, ठीक है। तो like this in comparing we use same part of speech, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल ये एक एग्जाम्पल है, अच्छा देख लो। The population of Jaipur is more than Kota, the population of Jaipur is more than the population of the Kota, the population of Jaipur is more than that than that of Kota, more ये डैट आएगा, ठीक है, डैट ऑफ कोटा। अब ये फर्क देखो, the population of Jaipur is more than Kota, इस, इस, इसमें जयपुर की बात हो रही है, कोटा की बात हो रही है कि पॉपुलेशन की बात हो रही है? पॉपुलेशन की बात हो रही है ना, है ना, पॉपुलेशन का बात हो रहा है। क्या ज्यादा है, कोटा जयपुर से ज्यादा है? नहीं। या जयपुर कोटा से ज्यादा है? नहीं। क्या ज्यादा है? पॉपुलेशन ज्यादा है ना। तो इसके पर्सपेक्टिव से अगर हम पूरा लाइन देखेंगे, जो मेन सब्जेक्ट, जो मेन चीज है, इसके हिसाब से लेके चले और पूरा सेंटेंस को हम देखेंगे, इस सेंटेंस हो चाहे वो ये सेंटेंस हो चाहे वो ये सेंटेंस हो, तो हमको पता चलेगा कि दो बार पॉपुलेशन पॉपुलेशन नहीं आ सकता, अभी बताया रिपीटेशन नहीं हो सकता। पॉपुलेशन ऑफ जयपुर, ये तो अजीब लग रहा है क्योंकि ऐसा लग रहा है कि Jaipur is more than Kota. अब यहाँ पे देखो, the population of Jaipur is more than that of Kota, मतलब जो जयपुर का पॉपुलेशन है वो कोटा के पॉपुलेशन से ज़्यादा है। दैट आ गया ना पॉपुलेशन की जगह, हम ये लगा सकते हैं, रिपीटेशन भी नहीं हुआ, कुछ गलत भी नहीं लगा, ठीक है। थर्ड होता है एडजेक्टिव। एडजेक्टिव होता है विशेषता। A word which is used to describe और qualify noun और pronoun. For example expensive car, car कैसी है? महँगी है। कार कैसी है? एक्सपेंसिव है। एक्सपेंसिव कार, कैसी कार है? एक्सपेंसिव कार, मतलब एक्सपेंसिव एडजेक्टिव, कार हुआ नाउन। सेकंड एग्जाम्पल है Anjali is a student, she is intelligent girl. अब देखो अंजलि एक स्टूडेंट है और वो लड़की जो है वो इंटेलिजेंट है, वो पढ़ने में बढ़िया है, ठीक है। तो इसमें नाउन क्या हुआ? देखो नाम कहाँ है किसका, ये नाउन हुआ अंजलि नाम, और ये एक लड़की है, ये ना नाउन। प्रोनाउन क्या हुआ? She. प्रोनाउन मतलब ही she it होता है ना, उसको प्रोनाउन कहते हैं, ही शी। तो ही शी है तो प्रोनाउन है। Is a intelligent girl, intelligent मतलब कैसी गर्ल है, इंटेलिजेंट है, तो गर्ल की विशेषता बता रहा है ना ये एडजेक्टिव, तो इंटेलिजेंट क्या है? एडजेक्टिव है। अब है वर्ब। वर्ब कौन कितने टाइप का होता है? दो टाइप का होता है, ठीक है, main verb and helping verb. अब देखते हैं मेन वर्ब और हेल्पिंग वर्ब क्या होता है। Main verb action, motion, movement. V one, V two, V three, verb की फर्स्ट फॉर्म, वर्ब की सेकेंड फॉर्म एंड वर्ब की third form. Comma, verb plus S E S ends with ना, करना, जाना, खाना, पीना, सोना, ठीक है, खांसना, डांस करना मतलब नाचना, गाना। तो ना आता है ना, जिसके भी लास्ट में ना आए वो क्रिया हो जाती है, वो वर्ब हो जाता है। क्रिया, वर्ब, क्रिया, करना, काम करना, ठीक। मेन वर्ब ये हो गया। और हेल्पिंग वर्ब क्या होता है? हेल्पिंग वर्ब जो, जो भी हेल्पिंग वर्ब, जो वर्ब हेल्प करे और जो वर्ब मेन भूमिका निभाए उसको तो मेन वर्ब हो गया। करना मतलब कोई भी सेंटेंस में कोई लड़की, लड़का या कोई वस्तु क्या कर रहा है, क्या कैसे हो रहा है, ठीक है। हेल्पिंग मतलब जो हेल्प करे। For example is, am, are, was, were, will, shall, has, have, had, do, does, did और मोडल्स प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है ना, डिपेंड अपॉन मूव। सो हमने चार चीजें पढ़ी हैं, क्या क्या पढ़ी है रिवाइज करो। नाउन, प्रोनाउन, एडजेक्टिव और वर्ब। पार्ट ऑफ स्पीच के आठ टाइप्स होते हैं, चार हमने पढ़ लिए हैं, ठीक है। अब अगले हम चार और पढ़ेंगे।